अब इसने प्रॉब्लम किया है कि बहुत सारी वैल्यूस डुप्लिकेट है शॉर्टर किया यूज करें कि हम इन डुप्लिकेट्स वैल्यूस को फाइड कर सकें तो आपको सिंपल कीबोर से अर्ट, एच और एल प्रेस करना है जैसे ये प्रेस करेंगे यह conditional formatting परेंडों अपने ओपन हो जाती है और यहां पर आपको जाना है और क्या करना है यहां पर जाने की बाद यह highlight रूल पर जाना है और यहां पर जैसे जाने के तो आपको नीचे दिखाई करेगा यह लेखिए यह duplicate values बस आप इसी को एंटर कर दिएगा और यह कुछ इस तरिके से highlight भी हो जाएगे अगर आपको यह video पसंद आए तो शेयर करें thank you for watching this video